हेलो दोस्तों, aaj ka market में आप सभी का स्वागत है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए। बहुत लोग आप ही लोग कमेंट करते थे कि change open interest के बारे में बताओ, पूरा बिगिनर लेवल से एडवांस लेवल के बताओ। ये फर्स्ट वीडियो है, मतलब इस पिछले साल या इस साल मिला के ये पहली वीडियो है जो मैं आपको बिगिनर लेवल से बताने वाला हूँ। नहीं तो मैं हमेशा की पॉइंट हमेशा बताता हूँ हर एक वीडियो में, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। आप सीखना चाहोगे तो इस वीडियो में आप सीख के अच्छा खासा आप पैसे बना सकते हो change open interest देख के सिर्फ। लेकिन अगर आप कोई और वीडियो अगर देखते हो तो उसमें ये चीज़ें क्लियरिटी नहीं मिलेगी, क्योंकि मैं डेटा एनालिसिस करता हूँ उस हिसाब से बता रहा हूँ। ओके, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, एक महीना, दो महीना, चार महीना, पाँच महीना जाके डेटा चेक कर सकते हो। जितने भी डेटा एनालिसिस किया हो ऑलमोस्ट यहाँ पर जो एक्यूरेसी आपको देखने मिलेगी ऑसम एक्यूरेसी, राइट। तो पूरा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करना हो तो स्टार्टिंग करते हैं। देखो जो भी चीज़ें बताने वाला हूँ यहाँ पर ध्यान देना, पहले बेसिक क्लियर होना चाहिए आपका। बेसिक मीन्स कि आपका कॉल मतलब सेलर्स होता है और ये ब्लू वाला आपका सेलर्स है, पुट मतलब बायर होता है, तो आपका ये रेड वाला बायर्स है, राइट। तो ये दो कॉलम आपको क्लियर होगा कि बायर कौन सा, सेलर कौन सा है। और ये जो अब ये जो डेटा आपको दिखाई दे रहा है, ये नंबर जो दिखाई दे रहे हैं, ये बार के ऊपर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं, ये है change open interest. ओके, ये है change open interest. यही चीज़ें आप सेंसिबल में देख सकते हो, यही चीज़ें आप यहाँ पर भी देख सकते हो और यही चीज़ें आप एनएससी वेबसाइट पे भी देख सकते हो। तो जो हम बात कर रहे हैं ये हम इसकी बात कर रहे हैं change open interest की, ठीक है। पुट का हो गया एंड ये हो गया आपका कॉल का। ये क्या, ये change open interest की हम बात कर रहे हैं। यही चीज़ आप यहाँ पर भी देख सकते हो। लेकिन इस पर एक एडवांटेज है कि यहाँ पर हम जिस टाइम का देखना चाहे उस टाइम का देख सकते हैं आगे पीछे करके, राइट। यही सबसे बड़ा एडवांटेज है इस वेबसाइट का। तो आप यूज़ कर सकते हो, फ्री वेबसाइट है, राइट। तो जैसे अब हम देखो, देखो फॉर एग्जांपल आप समझो बात को, सिचुएशन अपने माइंड में क्रिएट करो आप, ठीक है। आप सोचो, इमेजिन करो कि market क्या है, जब market यहाँ पर चल रही होती है या यहाँ पर चल रही होगी तो market यहाँ से डाउन जाएगा या अप जाएगा। सोचो इसके बारे में, इमेजिन करो कि यहाँ से market बुलिश जाएगा या यहाँ से market बेरिश जाएगा। इस तरह की कुछ चीज़ें आप सोचो। अब देखो हमको तो ये नहीं पता होता है जब market यहाँ पर चल रही होती है तो हमको ये तो नहीं पता होता कि market रिवर्स हो जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ कि ये तो पता नहीं होता है कि market ऊपर चला जाएगा या market नीचे चला जाएगा। इसी सिचुएशन को आपको समझने के लिए आपको डेटा समझना जरूरी है कि change open interest में डेटा कैसे होना चाहिए, तब जाके कंफर्म होगा कि हम यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ओके, हम यहाँ एंट्री कर सकते हैं या नहीं कर सकते। वही चीज़ हम NIFTY में भी अगर हम कहें, NIFTY में अगर हम यहाँ कहें नौ बज के अगर हम monrning के ही बात करें यहाँ पर लगभग नौ बज के दस, दस, नौ बज पंद्रह से दस पंद्रह तक अगर हम यहाँ पर बात करें कि फॉर एग्जांपल कि ये रहा, अब हमको क्या पता है कि ये जो रेंज ब्रेकआउट हो रहा है ये market बुलिश जा सकता है या यहाँ से market रिवर्स हो सकता है। सिर्फ आप सिर्फ होप रख सकते हो कि यहाँ से market ऊपर जा सकता है, लेकिन आप कंफर्म नहीं हो कि market ऊपर जाएगा।
राइट। अगर आपको कंफर्म हो कि यहाँ से market ऊपर जाएगा तब जाके वो एंट्री करना, जो आप एंट्री करते हो उस पर कॉन्फिडेंटली आपका रिटर्न मिलेगा, अच्छा रिटर्न मिलता है, राइट। तो समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि मैं सबसे पहले स्ट्राइक प्राइस ड्रॉ कर देता हूँ जिससे आपको क्लियरिटी मिल जाए आपको। अब जो भी चीज़ें मैं देखो बता रहा हूँ वो थोड़ा बिगिनर लेवल से बता रहा हूँ, तो हो सकता है कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर आपको ऑलरेडी सब लोग को पता हो। तो इक्कीस हज़ार सात सौ, जैसे फॉर एग्जांपल मैं सबसे सबसे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं, सात सौ पचास एंड आठ सौ एंड आठ सौ पचास, ओके। तो ये देखो स्ट्राइक प्राइस, और ये चीज़ें आप हमारे वीडियो में बहुत बार देखते होंगे। सिंपल ये हॉरिजॉन्टल लाइन स्ट्राइक प्राइस के। अब देखो बात समझो यहाँ पर, यहाँ पर आप यहाँ पर आप देखो कि हमेशा जो चेंज open interest होना चाहिए एक साइड का, किसी भी एक साइड का, चाहे वो कॉल का हो या पुट का, मैटर नहीं करता, आपको टू एक्स होना चाहिए, मतलब इसका दुगना होना चाहिए। टू एक्स किसी एक साइड का होना चाहिए और एक तरफ वन एक्स होना चाहिए, ठीक है, वन एक्स होना चाहिए, यानी एक तरफ डबल होना चाहिए ऑलमोस्ट, ओके। और प्लस पोजीशन जो होनी चाहिए ऑलमोस्ट वो माइनस में होनी चाहिए, चाहे वो कॉल की बात हो रही है चाहे वो पुट की बात हो रही है। मैं आगे का मैं आपको पूरा बता रहा हूँ सीनेरियो, ओके। अभी के हिसाब से तो market ऊपर जा रही है, ठीक है, तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर बायर का क्या है कि अच्छा खासा यहाँ पर रेड वाला ज़्यादा है, ठीक। तो आपको इमेजिन करना है कि अगर कॉल साइड में ऐसा ही डेटा होगा तो हमको कॉल साइड में भी हम एंट्री ले सकते हैं, ओके। तो अपने माइंड में वो समझने की कोशिश करो कि आपको दोनों डायरेक्शन में समझना है, राइट, कि market की डायरेक्शन में सबसे ज़्यादा डेटा। तो नौ बज के दस मिनट पे जब, सॉरी आपका नौ पंद्रह से दस बजे जब market इस रेंज को, market इस छोटे रेंज को क्या करती है, ब्रेक करती है, ओके। जब इस छोटे रेंज को market क्या करती है, ब्रेक करती है, तो यहाँ पर एक ही हमारे पास सिनेरियो बनता है, या तो हम बाय करें या तो हम वेट करें ये इस ब्रेकआउट का, ठीक है। लेकिन दस बजे हम आपको क्या देखने को मिलता है डेटा, दस बजे हमको ये देखने को मिलता है एट द मनी। तो एट द मनी यहाँ पर कौन है आप नोटिस करना, सात सौ पचास है और उसके बाद हमारा जो नियरेस्ट हमारा रजिस्टेंस लेवल है आठ सौ है। तो सात सौ पचास पे अगर आप देखोगे जो एट द मनी है ऑलमोस्ट क्या है कि मतलब ज़्यादा नहीं, लगभग फ्लैट ही है ये, ओके। ये चालीस हज़ार या साठ हज़ार, बीस हज़ार ज़्यादा है, ओके। तो ऑलमोस्ट क्या है यहाँ पर फ्लैट है, दुगना नहीं है। तो ऑलमोस्ट क्या है दुगना हमको कहाँ देखने को मिल रहा है, एज अ सपोर्ट लेवल इक्कीस हज़ार सात सौ पे, ओके। उसके बाद आप देखो कि यहाँ पर इक्कीस हज़ार छः सौ पचास पे क्लियरली सिर्फ और सिर्फ बायर्स है, सेलर्स एग्जिट पोजीशन ऑलमोस्ट यहाँ पर टू टाइम्स है, ऑलमोस्ट यहाँ पर भी थ्री टाइम फोर टाइम्स है, यहाँ पर तो कई टाइम्स है, ओके। तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि इस स्ट्राइक प्राइस से, इस स्ट्राइक प्राइस पे नीचे सेलर्स जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है, ओके, सेलर्स जो है इंटरेस्टेड नहीं है, तो बचा कौन? बचा सिर्फ और सिर्फ पूरा क्लियरली बायर बचा हुआ है। यानी जो भी सपोर्ट लेवल है हमारे एट द मनी से, वो इक्कीस हज़ार सात सौ पचास से जो भी सपोर्ट लेवल है, सब के सब बायर्स बैठे हुए हैं नीचे। तो market, अगर market ड्रॉप हो रही है तो market डाउन नहीं जा सकती, ठीक है। market क्या उस केस में डाउन नहीं जाएगी। देखो जब भी यहाँ पर ये बायर्स का जो पोजीशन है, ये ये जो बड़े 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 प्लेयर बैठे हुए हैं बाय करके, और यहाँ पर से देखो लगभग यहाँ पर तीन गुना बैठा है इक्कीस हज़ार सात सौ पे, तो ये कभी नहीं चाहेगा कि मेरा पैसा लॉस हो, क्योंकि ये कोई रिटेल ट्रेडर नहीं होता है, ये बड़े ट्रेडर होते हैं जो इंट्राडे में अपनी ट्रेड, अपनी पोजीशन को मैनेज करते हैं। ओके, समझो बात को, जो बड़े प्लेयर होते हैं जो हेजिंग पोजीशन करते हैं, वो उन लोग को बात समझ में आ रही होगी, क्योंकि मैं हेजिंग पोजीशन नहीं करता हूँ, लेकिन मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ कि हेजिंग पोजीशन जो बड़े प्लेयर करते हैं, जिनके पास बड़ा फंड होता है, जैसे करोड़ों रुपए होता है, वो लोग हेजिंग पोजीशन करते हैं क्योंकि उनको बड़ा रिटर्न निकालना होता है। ओके, तो जिनके पास दो चार करोड़ है, दस करोड़ है, वो लोग हेजिंग करते हैं, उनको अच्छा रिटर्न है, क्योंकि सेलर साइड वो लोग क्या करते हैं, हेज करते। तो पोजीशन को जो लोग हेज करते हैं उनको अगर लॉस होता है तो वो इंट्राडे में अपनी पोजीशन को मैनेज करते हैं। तो वो मैनेज करने के लिए क्या करते हैं, चेंज ओपन इंटरेस्ट, यानी कॉन्ट्रैक्ट जो उनका ओपन होगा वो चेंज ओपन इंटरेस्ट के बेस पे। ओके, तो इसका मतलब market ओपन है और उनका कॉन्ट्रैक्ट क्या है, चेंज ओपन इंटरेस्ट में काउंट होगा, ना कि open interest में काउंट होगा। ओके, जो पोजीशन होल्ड होती है वही जाके काउंट हो जाती है। जैसे मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, मैं भी हो सकता है ये चीज़ें गलत हो, लेकिन जो मेरा मानना है, जो मेरे हिसाब से का, काम करता है, वो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, और एक बार नहीं हज़ारों बार काम किया है तो आप विश्वास कर सकते हो इस बातों पर, ठीक है। तो हमेशा एक पॉइंट ध्यान रखना कि आपका एट द मनी से, ठीक है, एट द मनी का आपको सपोर्ट लेवल चेक करना है, मैक्सिमम आपका सिर्फ और सिर्फ बायर्स होना चाहिए, two time, three time, four time. अगर ये चीज़ें हैं तो इसका मतलब market में क्या है कि बड़े प्लेयर पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, तो market में हाई चांसेस है कि market वो बुलिश चलेगी ही चलेगी। यानी कोई भी रेजिस्टेंस लेवल ब्रेकआउट हो, कोई भी आपका टर्निंग पॉइंट ब्रेकआउट हो, उस केस में market क्या होगा, बुलिश ही चलेगी। जैसे मैंने बताया था बैंक आपको यहाँ पर टर्निंग पॉइंट, टर्निंग पॉइंट क्या होता है, टर्निंग पॉइंट बेसिकली जहाँ से market क्या है कि market टर्न हुआ है, तो यहाँ से भी टर्न हुआ है एंड यहाँ से भी टर्न हुआ है। तो टर्निंग पॉइंट market में क्या ब्रेकआउट कर रहा है, ये इक्कीस हज़ार आठ सौ, तो यानी market कंफर्मेशन क्या है। देखो जो मैं ट्रेड निकाला था, अब आप लोग ये मत कहना कि ये वाला ट्रेड आप बता दो, ठीक है, ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये monrning वाला जो ट्रेड हमने एक्सप्लेन किया था, ये इक्कीस हज़ार सात सौ, सात सौ, सात सौ से बायर इंक्रीज हो रहा है, ये चीज़ें मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया हूँ, तो वो चीज़ें मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये open interest के बेस पे है और वॉल्यूम के बेस पे है। जो मैं आपको बता रहा हूँ वो चेंज open interest के बेस पे बता रहा हूँ, ताकि एक चीज़ आपका क्लियर हो जाए चेंज open interest कैसे काम करता है। ओके, तो चेंज open interest के बेस पे market हमको क्या चाहिए, यहाँ पर अपना क्या है बायर्स ऑलरेडी है और इसके नीचे तो बड़े प्लेयर बैठे हैं, ठीक। तो हमको क्या देखना है, market हमको कोई रेजिस्टेंस लेवल ब्रेकआउट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि डायरेक्टली इंटर। तो ये हमारा टर्निंग पॉइंट रेजिस्टेंस लेवल है, यानी इक्कीस हज़ार आठ सौ।
जब इक्कीस हज़ार आठ सौ को market ब्रेक करती है तब हम एंट्री कर सकते हैं, राइट। चेंज open interest के बेस पर अगर हम एंट्री कर रहे हैं, सिर्फ change open interest पे, जैसे हमारा इक्कीस हज़ार आठ सौ ब्रेकआउट होता है हम तुरंत एंट्री के लिए प्लान कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो पहली जितनी सिचुएशन मैं आपको बताऊं, ये सिचुएशन अगर आपको क्लियर हो गया होगा तो मैं फिर आगे आपको बताने वाला हूँ। अब देखो सेकंड जो चीज़ सिचुएशन होगी यहाँ पर, जब market क्या है कि थोड़ा और पाँच मिनट में आगे ले चलता हूँ market को, जैसे यहाँ पर दस बज के दस मिनट पे, अब दस बज के दस मिनट पे सिनेरियो को आप समझो, दस मिनट के दस बज के यहाँ पर आप देखोगे, मैं थोड़ा सा यहाँ पर आगे करता हूँ, एंड then अब अगर आप डेटा देखोगे यहाँ पर जो डेटा था इक्कीस हज़ार सात सौ पचास पे ऑलमोस्ट टू टाइम्स हो गया, ठीक है, और इक्कीस हज़ार आठ सौ पे भी टू टाइम्स हो गया, यानी डबल। तो आपके पास क्लियर कंफर्मेशन है दस बज के दस मिनट पे आप एंट्री कर सकते हो, इक्कीस हज़ार आठ सौ पे आप एंट्री मार सकते हो, यानी उसी स्ट्राइक प्राइस पे आप एंट्री कर सकते हो। अब उसके नीचे आपको ये हमेशा ध्यान रखना है, टर्निंग पॉइंट आपका चार्ट रीडिंग का, यानी टर्निंग पॉइंट आपका होना जरूरी है, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट एंट्री। अब ये हमारे लिए क्या ये कि टर्निंग पॉइंट है market का एज अ रेजिस्टेंस लेवल, ये जो आपका है एज अ रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि market ऑलरेडी यहाँ से क्या है ड्रॉप हो चुका है टू टाइम, तो ये market जब ब्रेक करे तो एज ये सपोर्ट काम करेगा, और ऑलरेडी जो डेटा है यहाँ पर बायर्स एक्टिव है, तो market सपोर्ट लेवल कहाँ पर, यहाँ पर सपोर्ट लेवल लेगा, ओके, यानी जो पट्टी ड्रॉ किया यहाँ पर क्या market लेगी, सपोर्ट लेगी, क्योंकि ऑलरेडी बायर्स यहाँ पर एक्टिव है स्ट्राइक प्राइस पर, राइट। तो हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर एंट्री के लिए हम प्लान कर सकते हैं, ठीक। तो जैसे ही market ब्रेक करती है, कोई रेट बनती है, तो यहाँ पर इसके नीचे हमेशा ध्यान रखना है आपका जो स्टॉप लॉस होगा इस वाली जो पट्टी होगी इसके नीचे ही स्टॉप लॉस रखना है, ठीक है। तो इस बात को आप हमेशा ध्यान रखना कि स्टॉप लॉस हमेशा नीचे होना चाहिए। एंड then देखो यहाँ तक चीज़ें आपके पास फेवर में है, क्योंकि आपको यहाँ पर क्लियर कंफर्मेशन है कि बायर्स एक्टिव है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि कहाँ तक हम होल्ड कर सकते हैं, ओके। प्राइस को होल्ड करने के लिए आपको क्या देखना होता है, आपको इंपॉर्टेंट है वॉल्यूम। अब आता है यहाँ पर वॉल्यूम की बात। अगर आपको वॉल्यूम, अगर आपको पता है सेंस, आपको इस चीज़ का काम यहीं तक है, इस change open interest का रीड करने का जो काम है इस वेबसाइट का, वो आपका यहीं तक है, एंट्री तक है, टारगेट तक नहीं है। टारगेट आप इससे नहीं निकाल सकते हो, ओके। टारगेट के लिए आपको डिसाइड करता है open interest डिसाइड करेगा, राइट। उसके बाद जो डिसाइड करता है वॉल्यूम डिसाइड करता है। change open interest नहीं डिसाइड करता है कि target change open change open interest में कोई दम नहीं होता है। टारगेट के लिए हमेशा आपका open interest and volume he use करना पड़ेगा, राइट। तो इस वीडियो में मैंने हमने आपको ये बताया कि एंट्री आप कैसे कर सकते हो change open interest के बेस पे। I hope आपको ये पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा सीनेरियो कि कैसे काम करता है change open interest. And next video में आपको बताऊंगा कि open interest and volume को कैसे आप देख के आप टारगेट के लिए डिसाइड कर सकते हो।
ठीक है। एंड वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है, आपको वॉल्यूम, वॉल्यूम बेस वीडियो या आपको लिखना है open interest base video, okay. तो इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो आपको संडे को ही अपलोड कर दूंगा, ओके, ठीक है। तो आपको देखो एक चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गया, आपको एंट्री पॉइंट क्लियर हो गया। अब बस आपको टारगेट चाहिए तो टारगेट इस वेबसाइट को देख के यूज नहीं निकाल सकते, ओके। उसके लिए चाहिए आपको ये एनएससी वेबसाइट, तभी जाके आप टारगेट डिसाइड, क्योंकि वॉल्यूम का होना बहुत ज़रूरी है। अगर वॉल्यूम नहीं रहेगा तो फिर आप टारगेट डिसाइड कर ही नहीं सकते हो, ओके। तो ये पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए, माइंड हमेशा क्लियर होना चाहिए क्योंकि डेटा जो चेंज open interest हो सिर्फ एंट्री के लिए होता है, टारगेट के लिए नहीं होता है। ये बात बैठा लो अपने दिमाग में, ठीक है। एंड वीडियो पसंद तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो। एंड ऑप्शन ट्रेडिंग का मास्टर क्लास वगैरह आप ज्वाइन करना चाहते हो ज्वाइन कर सकते हो। सिर्फ चार सीट है, वैसे तो लोगों ने ज्वाइन कर लिया, लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हो तो नेक्स्ट संडे के लिए आप बुक कर सकते हो, ओके। पहले ही बुक कर लेना क्योंकि चार लोग का ही मैं पढ़ाता हूँ, ओके। तो वीकली में सिर्फ चार लोग को ही पढ़ाता हूँ ताकि उन लोग का क्लियरली हो, क्योंकि ये प्राइवेट सेशन होता है, ओके। सबका अलग अलग टाइमिंग पे, ये चार टाइमिंग है, चार टाइम पे चार लोगों को बताता हूँ। हर एक घंटे का सबको पर्सनल क्लास दिया जाता है और पूरा प्रॉपर मैं आपको सिखाता हूँ एक एक पॉइंट आपको एनएससी का, प्लस आपको और भी जो वेबसाइट है, अदर वेबसाइट है जहाँ पर कंफर्मेशन निकाल सकते हो आप, और पूरा का पूरा प्योर प्राइस एक्शन एंड आपका डेटाबेस पर कंफर्मेशन एंट्री होगा, okay. Big player morning entry, holding position and shifting and बारह टाइप का जो हमारा high accuracy setup है उसके बारे में, क्योंकि देखो जो market का स्ट्रक्चर होता है वो अलग होता है, डेटा open interest वॉल्यूम का स्ट्रक्चर अलग होता है, ओके। तो इसी वजह से ये बारह टाइप का स्ट्रक्चर बनता है market में जो कि रिपीट होता है और किसी न किसी स्ट्रक्चर पे हमारी रोज एंट्री होती है। तो वो तो मैं आपको सिखाऊंगा बाद में, लेकिन अगर आप नेक्स्ट संडे के लिए बुक करना चाहते हो तो बुक कर सकते हो पहले ही से। मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि चार लोग का होता है, तो आप जब भी आप अगर सीखने के इंटरेस्टेड हो तो आप पहले बुक करो संडे से पहले, ताकि आप नेक्स्ट संडे के लिए आप अपना क्लास के लिए आपको ज्वाइन कर पाओ, ठीक है। बहुत लोगों का ऐसे मैं बार बार मना कर देता हूँ तो दोबारा वो लोग वो डिस्टर्ब हो जाते हैं कि मैं बार बार आप मुझे टाल देते हो नेक्स्ट संडे संडे, तो उस वजह से मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।